ग्रीनफील्ड कॉलोनी वासियों की बहुप्रतीक्षित मांग को आज सिरे चढ़ाने का काम केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर जी ने किया है और आज फीबा के नेतृत्व में आज तमाम ग्रीनफील्ड के मौजूद लोग मौजूद हैं। सर, बहुत आ, कई सालों से ये मांग चली आ रही थी, लोग बहुत परेशान हैं, किस तरह की सौगात आपने यहाँ के लोगों को दी है?
देखिए, ग्रीनफील्ड और आसपास के लोगों की बहुत बड़ी समस्या थी कि यहाँ पर जो ग्रीनफील्ड का रोड है ये बहुत दिन से टूटा हुआ था और ग्रीनफील्ड कॉलोनी अभी नगर निगम को हैंड ओवर हुई है तो समस्या थी।
जी।
तो हमने ऊर्जा विभाग के P S U N H P C के उसको लगभग पाँच करोड़ रुपए उनको सी एस आर फंड से दिलाए और आज उस काम की शुरुआत हुई है। एक साल का टेंडर है, लेकिन हमने ठेकेदार से कमिटमेंट लिया कि दो महीने में इस रोड को पूरा करेंगे जल्दी से जल्दी। और इससे आने जाने वाले आसपास ग्रीनफील्ड के साथ साथ आसपास की दर्जनों कॉलोनियों को, गांवों को इस रोड के बनने से फायदा होगा।
जी सर, यहाँ अंडरपास पे पानी की जल भराव की समस्या बहुत रहती थी, आने वाले समय में आ, कैसे जलाशय बनने से ग्रीनफील्ड रुक पाएगा?
नहीं नहीं देखिए, अंडरपास के लिए भी इसमें प्रावधान किया गया है।
जी
वहाँ पंप लगाया जाएगा, वहाँ मोटर लगाई जाएंगी, बूस्टर लगाए जाएंगे, उसका प्रावधान भी इस एस्टीमेट में लिया गया है।
सर, तमाम डेवलपर्स यहाँ पर रियल एस्टेट से जुड़े लोग हैं और जो स्टिल्ट पार्किंग को ले, स्टिल्ट प्लस फोर्थ फ्लोर को लेकर जो निर्णय सरकार ने लिया है, बड़े आहत नजर आ रहे हैं और कहीं ना कहीं जो मिडिल क्लास है, जो आशियाना बनाने का सपना संजोए हुए है, वो भी कहीं ना कहीं उसको परेशानी है। तो कोई आश्वासन देकर जाएंगे सर, सरकार के समक्ष इनकी बात रखेंगे?
देखिए, ये मुख्यमंत्री जी और सरकार का निर्णय है और इसमें बातचीत की जाएगी, लेकिन अब जो लोगों की तरफ से दोनों तरफ से दोनों तरह की बातें आ रही हैं और मुख्यमंत्री जी खुद इस बारे में चिंतित हैं और वो जो फैसला लेंगे उचित ही लेंगे।
सर, मेरा अंतिम सवाल, तमाम ये डेवलपर्स यहाँ पर मौजूद है, रियल एस्टेट से जुड़े लोग हैं, एक समस्या बहुत आती है जब H S V P department में जाते हैं, अधिकारी सुनते नहीं है और साइट अक्सर बंद रहती है, कैसे उनकी समस्या का समाधान? और लोग मुझसे कुछ कह भी रहे थे कि मंत्री जी से कहिए स्टेट ऑफिसर को थोड़ा सा टाइट कर दे ताकि वहां पर हरासमेंट ना हो।
टाइट वाइट करने की बात नहीं है, उनको हम कहेंगे कि लोगों की जो समस्या है उनका जल्दी से निवारण करें, उनका निदान करें।
तो देखिए, केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर जी आज हमारे साथ मौजूद थे और आज ग्रीनफील्ड क्षेत्र के लोगों को बड़ी सौगात दी है। यहाँ के लोगों को जहाँ टूटी सड़कों से निजात मिलेगी, वहीं बरसातों में खासकर जलाशय में तब्दील होने वाले ग्रीनफील्ड को भी अब पानी की समस्या से निजात मिलने की उम्मीद है। अब देखना यह है कि आने वाले समय में ग्रीनफील्ड की सूरत विकास की दृष्टि से किस तरह से निखरी नजर आती है। कैमरा पर्सन शिवम के साथ फरीदाबाद से पूजा शर्मा, पंजाब केसरी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।